हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि hindu college moradabad में हम एडमिशन लेने के लिए उसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे fill करते हैं। तो हम इस वीडियो में फुल डिटेल जानेंगे कि कैसे हम वन बाई वन इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को हम fill करेंगे, कैसे हम इसमें लॉगिन करेंगे और कौन-कौन सी डिटेल, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हम यहाँ पर अपलोड करेंगे एडमिशन लेने के लिए। तो जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि hindu college moradabad एक गवर्नमेंट कॉलेज है जिसमें हमें एडमिशन लेने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना होता है। उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी की जाती है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा, अन्यथा आपको यहाँ पर एडमिशन नहीं दिया जाएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप घर बैठे अपने लैपटॉप या मोबाइल से भी अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म fill कर सकते हैं। तो बेसिकली हम इसमें जो जानने वाले हैं वो यही जानेंगे कि फुल डिटेल हम कैसे यहाँ पर fill करेंगे और वन बाई वन जो भी इसमें त्रुटि होती है उसको भी हम समझेंगे कि क्या-क्या इसमें हम मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से जो है हम यहाँ पर एडमिशन के लिए वंचित रह जाते हैं। तो आप अगर किसी अन्य साइबर कैफ़े पर अपना फॉर्म fill कराते हैं तो वहाँ पर भी अन-, कोई मिस्टेक हो जाती है तो उसके बाद भी आपको ही उसका भुगतना पड़ता है, यानी कोई भी त्रुटि होती है भुगतना पड़ेगा। तो चलिए पहले आपको सबसे पहले करना क्या होगा, सबसे पहले आपको hindu college moradabad की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इस पर आने के लिए आपको सिंपली कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे आप कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करेंगे तो उसके बाद आप सर्च बार में लिख देना hindu college moradabad. जैसे आप लिख देंगे उसके बाद जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा, या फिर आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उसके थ्रू भी आप यहाँ पर आ सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर आ जाएंगे तो कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपको मिल जाएगा। यहाँ पर जो है ये आपका hindu college का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर टॉप में आपको मिल जाएगा home, about us, courses, admission, faculty and departments, facilities and administration, IQAC and student select section. तो जो भी आपको यहाँ पर जानकारी चाहिए आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे कि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हम एडमिशन फॉर्म यानी रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं तो उस पर हम बात करने वाले हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एडमिशन का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा। जैसे आप एडमिशन पर क्लिक करेंगे उसके बाद काफ़ी सारे ऑप्शन आपको दिखेंगे, जैसे इंस्ट्रक्शन फॉर एडमिशन, यानी कुछ इंस्ट्रक्शन है एडमिशन लेने से पहले, तो आप उसको रीड कर सकते हैं। और सेकंड जो है रजिस्ट्रेशन या एडमिशन, तो अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या एडमिशन फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो सिंपली आप सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। करियर गाइड, अगर आप करियर गाइड को रीड करना चाहते हैं तो उसको भी आप पढ़ सकते हैं। डिपॉजिट कॉलेज फीस, अगर आप कॉलेज की फ़ीस पे करना चाहते हैं तो आप यहां से ऑनलाइन कर सकते हैं। मेरिट लिस्ट आपको यहीं पे मिल जाएगा। जब आप एक बार रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप कर देंगे उसके बाद कॉलेज की तरफ से एक मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। अगर आपका नाम उस मेरिट लिस्ट में आ जाता है यानी सिलेक्शन हो जाता है तब आपको एडमिशन मिल जाएगा, अन्यथा आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। ओल्ड स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, अगर आपका पहले से ही रजिस्ट्रेशन है तो आप यहाँ पर सिंपली जाकर इसमें लॉगिन कर सकते हैं। सिंगल सब्जेक्ट के लिए आप सिंगल सब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे। प्राइवेट या सिंगल सब्जेक्ट फॉर्म आपको यहाँ पर फिलअप करना पड़ेगा। चलिए हम बात कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म या एडमिशन फॉर्म की। तो सिंपली हमें इस पर क्लिक कर देना। जैसे हम इस पर क्लिक कर देंगे तो उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म और एडमिशन फॉर्म फिलअप करने का यहाँ पर आप इससे कुछ निर्देश हैं वो आपको यहाँ पर पढ़ने होंगे। तो अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन करने से पूर्व निम्न को ध्यानपूर्वक पढ़ लें। फॉर्म में त्रुटि होने की स्थिति में आवेदन निरस्त किया जाएगा। ये देखिए यहाँ पर साफ-साफ बता दिया गया कि अगर आप फॉर्म फिलअप करने में कोई भी मिस्टेक कर देते हैं तो आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपको एडमिशन नहीं दिया जाएगा।
तो ये यह आप समझ सकते हैं यहाँ पर कि आपको जो है जो भी डिटेल फिल करनी है वो त्रुटि नहीं होनी चाहिए उसमें, आपको जो है करेक्ट डिटेल प्रोवाइड करानी है, चाहे आप खुद से फिलअप करें या फिर आप कैफ़े वाले से आप फिलअप कराएं। तो अगर आप कैफ़े पर फिलअप कराते हैं तो आपको वहाँ पर पहले उसको केयरफुली रीड कर लेना, उसके बाद ही उसको सबमिट कराएं, अन्यथा आपका जो एडमिशन है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सबसे पहला जो इंस्ट्रक्शन है वो यह स्नातक ये परास्नातक प्रथम वर्ष में प्रवेश हेतु विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन दर्ज कराने के उपरांत महाविद्यालय की वेबसाइट पर आवेदन करना होगा। तो सबसे पहले आपको जो है आवेदन करना पड़ेगा, यानी रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। अभ्यर्थी अपना नाम, पता, जन्मतिथि, इंटर का रोल नंबर, अपना फोटो आदि का स्पष्ट उल्लेख करें, यानी ये आपको देना होगा, यानी नाम, पता, जन्मतिथि, इंटर का रोल नंबर, अपना फ़ोटो ये आपको प्रोवाइड कराना होगा, वो भी आपको करेक्ट डिटेल देनी है। अपना मोबाइल नंबर वही भरें जो उपयोग में आ रहा हो, यानी आप जो यूज़ कर रहे हैं वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पर प्रोवाइड कराएं। महाविद्यालय द्वारा सभी सूचनाएं इसी नंबर पर भेजी जाएंगी, यानी आपका अगर सिलेक्शन होता है तो आपका इसी नंबर पर मैसेज किया जाएगा। किसी अन्य का मोबाइल नंबर ना डालें, यानी किसी और का आप जो है मोबाइल नंबर यहाँ पर प्रोवाइड नहीं कराएं, क्योंकि अगर कोई भी मैसेज किया जाता है तो आपको उसकी सूचना नहीं मिलेगी। विगत वर्षों में ये पाया गया कि साइबर कैफ़े वाला अपना मोबाइल नंबर दर्ज कर देता था। ये देखिए, जैसे कि साइबर कैफ़े वाले क्या करते थे, अपना मोबाइल नंबर दर्ज कर देते थे, जिससे स्टूडेंट को काफ़ी सारी दिक्कत का सामना करना पड़ता था, जिससे अभ्यर्थियों को परेशानियों का सामना करना पड़ता था। ये देखिए, इन्होंने भी यहाँ पर बोल दिया। अनुसूचित जाति, जनजाति व अन्य पिछड़ा वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जो आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं, अपना जाति प्रमाण पत्र प्रवेश लेने से पूर्व अवश्य बनवा लें। यानी अगर आप जो है अनुसूचित जाति या जनजाति से बिलोंग करते हैं तो आपको सिंपली क्या करना होगा, सबसे पहले अपना जाति प्रमाण पत्र बनवा लेना, क्योंकि जब आपको एडमिशन मिलेगा तो उसमें आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराना पड़ेगा। सामान्य वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जो ईडब्ल्यू से बिलोंग करते हैं तो उनको भी ये ईडब्ल्यू जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको बनवाना पड़ेगा। अनुसूचित जनजाति के ऐसे अभ्यर्थी जो छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उनको आय प्रमाण पत्र बनवाना होगा, यानी इनकम सर्टिफिकेट फादर का बनवा लें। रजिस्ट्रेशन फॉर्म सबमिट करने से पहले एक बार आपको इसको केयरफुली रीड कर लेना है। त्रुटि होने पर उसे ठीक कर लें। प्रवेश लेते समय आवेदन पत्र में त्रुटि पाई जाने पर प्रवेश से वंचित किया जाएगा, जिसके लिए अभ्यर्थी स्वयं उत्तरदायी होगा। ये देखिए, सारे इंस्ट्रक्शन आप केयरफुली पढ़ लें जो जो यहाँ पर बताया गया। आप जब इसको एक बार रीड कर लेंगे, सब समझ लेंगे, तो उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा क्लिक फॉर रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो एक रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सिंपली आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे, एक रजिस्ट्रेशन, एक ओल्ड स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, एक लॉगिन। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, देन उसके बाद आपको एक आईडी प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद आप सिंपली इसमें लॉगिन करेंगे और जो भी बेसिक डिटेल होगी वो आप यहाँ पर फिल करेंगे और जो भी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कराने होंगे वो आप डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कराएंगे। जो यहाँ पर शुल्क दिया गया वो आपको शुल्क पे करना होगा। ओल्ड स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन है तो आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, ओल्ड स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में आप लॉगिन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन पर चलिए क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन हो जाएगा।
तो ये देखिए ये रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो चुका है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको कौन सी डिटेल प्रोवाइड करानी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बताना होगा प्रोग्राम टाइप, यानी आपको कौन सा प्रोग्राम है, कौन किस चीज़ में आपको एडमिशन लेना, आपको यहाँ पर अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना। जैसे कि अगर आप बैचलर डिग्री, आपको यहाँ पर बैचलर कोर्स करना है तो बैचलर सेलेक्ट करेंगे, मास्टर डिग्री लेनी है तो आपको मास्टर सेलेक्ट करना। अगर आप रिसर्च से बिलोंग करते हैं तो आप रिसर्च पर क्लिक कर, कर सकते हैं। तो जैसे कि हमें बैचलर डिग्री करनी है तो सिंपली हम बैचलर पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक कर देंगे तो उसके बाद ये कोर्स का ऑप्शन आ जाएगा, यानी आपको अपना कोर्स बना बताना होगा कि आप बैचलर डिग्री में कौन सा कोर्स करना चाहते हैं। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। ये करना चाहते हैं तो बी ए सेलेक्ट करेंगे, बी बी ए करना चाहते हैं तो बी बी ए सेलेक्ट करेंगे। जो भी कोर्स आप करना चाहते हैं सिंपली यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लें। जैसे कि हम बी ए करना चाहते हैं तो बी ए सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद स्टूडेंट का फर्स्ट नेम यहाँ पर डालना, ये जो डिटेल आप प्रोवाइड कराएंगे वो आधार की से ही मैच होनी चाहिए। उसके बाद मिडिल नेम है तो मिडिल नेम डालेंगे, लास्ट नेम है तो लास्ट नेम यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद फादर नेम, फादर नेम के बाद आपको यहाँ पर सिंपली मदर नेम डालना, मदर नेम के बाद आपको यहाँ पर अपना करंट मोबाइल नंबर डालना, उसके बाद एक ईमेल आईडी और उसके बाद आधार नंबर आपको यहाँ पर डाल देना। उसके बाद जो है आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगा। उसके बाद आप उसको प्रिंट कर कर रख लें और आपके मैसेज पर भी आपको सेंड कर दिया जाएगा, यानी आपके मोबाइल नंबर पर भी आपको एक मैसेज सेंड किया जाएगा जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन आईडी आपको मिल जाएगा। अगर नहीं मिला है तो आप इसको कंट्रोल पी कर कर भी रख लेंगे। उसके बाद सिंपली क्या करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे उसके बाद ये देखिए आपको सिलेक्ट कोर्स, यानी जो भी आपने कोर्स सेलेक्ट किया था वही कोर्स आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। जैसे बीए, तो बीए हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद रजिस्ट्रेशन आईडी जो आपको मिला था या फॉर्म नंबर जो आपको मिला था वो सिंपली यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर अपना एक पासवर्ड डालना। पासवर्ड डालने के बाद आपको जो है सबमिट पर क्लिक कर देना। पासवर्ड जो है आपको आपके मैसेज पर मिल जाएगा। उसके बाद जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो सिंपली इसमें लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद जो भी डिटेल है आप उसको फिल करेंगे। चलिए हम पहले इसको डिटेल को फिल कर देते हैं। तो जब आप रजिस्ट्रेशन डिटेल सब फिल कर देंगे उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे तो सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन डिटेल सक्सेसफुल यहाँ पर हो जाएगा, यानी आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन की डिटेल आपको मिल जाएगी, यानी रजिस्ट्रेशन आईडी आपको मिल जाएगा। उसके बाद नेम, किस नेम आपका स्टूडेंट का नाम क्या था वो आपको दिख जाएगा। कोर्स कौन सा था, किस कोर्स के लिए आपने अप्लाई किया वो आपको पता चल जाएगा। पासवर्ड आपको यहीं से मिल जाएगा। सिंपली आप इसको प्रिंट कर कर भी रख सकते हैं और कस्टमर को भी प्रोवाइड करा सकते हैं। अगर आप कैफ़े वाले हैं तो आप सिंपली इसको प्रिंट कर कर स्टूडेंट को दे सकते हैं, या फिर अगर आप अपना सेल्फ करना कर रहे हैं तो सिंपली इसका फ़ोटो क्लिक कर कर रख सकते हैं। तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए सिंपली लॉगिन पर क्लिक करें। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर कोर्स सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि जो भी आपने कोर्स यहाँ पर अप्लाई किया उसको सिलेक्ट करिए। तो चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी डालिए, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन आईडी है। तो चलिए रजिस्ट्रेशन आईडी हम यहाँ पर अपनी फिल करेंगे। उसके बाद then password डालेंगे। उसके बाद सिंपली हम इसमें सबमिट करेंगे। चलिए हम अपना यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी डाल देते हैं। उसके बाद ये देखिए लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद ये रिडायरेक्ट करेगा आपको एक पेज पर। तो चलिए हम वेट कर लेते हैं। अगर आप इसको सेव करना चाहते हैं पासवर्ड को सिंपली सेव कर सकते हैं, अन्यथा आप इसको कट भी कर सकते हैं। चलिए हम इसको कट कर देते हैं। जैसे ही आप इस पर आ जाएंगे पेज पर, उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। ऊपर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो फिल रजिस्ट्रेशन और एक लॉग आउट। तो अगर आप यहाँ से निकलना चाहते हैं, वापस जाना चाहते हैं तो लॉग आउट कर सकते हैं, अन्यथा अगर आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो फिल रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करिए। जैसे आप फिल रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू इंटरफेस और आ जाएगा। ये देखिए, ये इंटरफेस आ चुका है। अब हमें यहाँ पर अपनी जितनी भी डिटेल है हमें यहाँ पर फिल करनी है। उसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट है वो हमें डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करानी है। उसके बाद जो है सिंपली हम इसको सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद जो है हमारा फॉर्म जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। ये देखिए, रजिस्ट्रेशन फॉर्म सबमिट करने के पश्चात आपका जो चार्जेस है वो दो सौ रुपये यहाँ पर रखा गया है। जमा करने पर ही आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है पूर्ण माना जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पर दो सौ रुपये का शुल्क आपको यहाँ पर पे करना होगा, तब ये रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल माना जाएगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ आपको कौन कौन सी डिटेल यहाँ पर फिल करनी है। जैसा कि आप इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपका नाम जो है यहाँ पर आपको दिख जाएगा, आपका फिल हुआ हुआ, आप इसको एज it is छोड़ देंगे। उसके बाद जो है आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है या हाई स्कूल के मार्कशीट से मैच होनी चाहिए। उसके बाद आप अपना जेंडर बताएंगे, कैटेगरी बताएंगे किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। जैसे अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो जनरल सेलेक्ट करेंगे, ओबीसी से हैं तो ओबीसी। उसके बाद आप अपनी कास्ट लिखेंगे। कास्ट के बाद आपको सिंपली अपना मोबाइल नंबर इसको चेक कर लेना। उसके बाद डोमिसाइल ऑफ स्टूडेंट, आपको अपना डोमिसाइल बताना है कि अगर आप यूपी से हैं तो यूपी सेलेक्ट करेंगे, अदर से हैं तो अदर सेलेक्ट करेंगे। ईमेल आईडी आपको यहाँ पर कंफर्म कर लेनी है, आधार कार्ड आपको यहाँ पर कंफर्म कर लेना। नेशनैलिटी इंडिया ही रहेगी। इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर अगर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अन्यथा इसको एज it is छोड़ सकते हैं। आपको रिलीजन बताना होगा कि आपका रिलीजन क्या है, कि अगर आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, जो जिससे भी आप बिलोंग करते हैं आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद अपना ब्लड ग्रुप डालना कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है। उसके बाद एनुअल इनकम, आप जो अपने पेरेंट्स की एनुअल इनकम डालेंगे। उसके बाद जो है इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। अगर आप इसको टिक करना चाहते हैं एक्स्ट्रा कैटेगरी में तो टिक कर सकते हैं, अन्यथा आप इसको छोड़ सकते हैं। अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग कर सकते हैं करते हैं तो आप ई डब्ल्यू एस पर सेलेक्ट करिए, वरना माइनॉरिटी है तो माइनॉरिटी, या फिजिकल हैंडीक्राफ्ट है तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, वरना इसको छोड़ सकते हैं। फैमिली डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी होगी, जैसे कि फैमिली मेम्बर में आपको अपना फादर का नाम डालना, मोबाइल नंबर डालना फादर का। उसके बाद पैन कार्ड, पैन कार्ड जो देना है यहाँ पर फादर का प्रोवाइड कराना। उसके बाद यहाँ पर ऑक्यूपेशन डालनी है। ऑक्यूपेशन डालने के बाद सिंपली मदर की डिटेल यहाँ पर प्रोवाइड करानी है, मदर का नेम, मोबाइल नंबर और पैन कार्ड यहाँ पर अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अन्यथा इसको छोड़ सकते हैं। ऑक्यूपेशन अगर आप देना चाहते हैं तो सिलेक्ट कर लेना, वरना एज it is छोड़ सकते हैं। एड्रेस में आपको अपना यहाँ पर फुल एड्रेस देना होगा, जो करस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है आपको यहाँ पर अपना एड्रेस फिल करना, यानी आपका जो फुल एड्रेस होता है आधार पे जो, इसमें आप साफ साफ बोला गया do not write district या स्टेट नेम, आपको अपना डिस्ट्रिक्ट नाम या स्टेट नाम नहीं लिखना। उसके बाद अपना यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर लेना, आपको अपना पिन कोड डाल देना। उसके बाद जो है नीचे स्क्रॉल डाउन करना, परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो आप सिंपली इसको कॉपी एबव एड्रेस बिलो कर सकते हैं, तो वो सेम एज it is यहाँ पर लिख जाएगा। उसके बाद जो है इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करना। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन में आपको फिल करना, जैसे आपको हाई स्कूल बताना होगा कि सब्जेक्ट नेम किस किस कौन कौन से सब्जेक्ट थे, तो सब्जेक्ट का नाम लिखना, उसके बाद कोमा लगाना, फिर जो सेकंड सब्जेक्ट है वो डालना, उसके बाद अपनी यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट करना या जो बोर्ड है आप इसको सिलेक्ट करना, उसके बाद स्कूल या कॉलेज का नाम डालना, उसके बाद roll number, year of passing, medium क्या था, मैक्सिमम मार्क्स कितने आए, ऑब्टेन मार्क्स कितने थे, परसेंटेज कितना था, ये आपको फिल कर देना, आप सब जानते हैं इसमें। उसके बाद आप इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करना, यहाँ पर कुछ अटैचमेंट में आपको डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कराना है, जैसे फोटोग्राफ। फोटोग्राफ करने से, अपलोड करने से पहले आपको ये देख लेना कि वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए या जेपीजी में होना चाहिए। साइज जो होना चाहिए वो एक एमबी होना चाहिए। ऐसे सिग्नेचर है, सिग्नेचर के जो यहाँ पर रिक्वायरमेंट है वो जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट होना चाहिए। मैक्सिमम जो साइज है वो यहाँ पर वन एम बी है, तो आपको वन एम बी से नीचे ही रखना, इससे ऊपर नहीं जाना। उसके बाद इंटरमीडिएट की मार्कशीट की कॉपी यहाँ पर अपलोड करनी है और यहाँ पर आधार कार्ड की कॉपी आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। और यहाँ पर बोला गया कि don't attach any password protective document, कोई भी डॉक्यूमेंट पर पासवर्ड नहीं लगा होना चाहिए, तो ये आपको ध्यान दे लेना। उसके बाद ये देखिए वेटेज कॉपी अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, ये ऑप्शनल है, अगर वरना इसको आप छोड़ सकते हैं। देन जब आपका ये सब फॉर्म फिल हो जाएगा उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना। जैसे सबमिट पर क्लिक करोगे तो उसके बाद जो है आपको रिडायरेक्ट किया जाएगा फीस पे पर, तो यानी आपका जो पे का पोर्टल होता है वो ओपन हो जाएगा। आपको दो सौ रुपये यहाँ पर पे कर देना है। उसके बाद जो आपको उसका प्रिंट आउट ले लेना, देन उसको प्रिंट कर कर अपने पास रख लेना। जैसे ही मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा तो उसमें आप देख लेना कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं। तो इस तरह से आप फॉर्म फिल कर सकती हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताओ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप मेरिट लिस्ट कैसे देखेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब आप hindu college moradabad की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे तो उसके बाद जैसे आप यहाँ पर एडमिशन पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद मेरिट लिस्ट पर क्लिक करना। जब मेरिट लिस्ट पर क्लिक करोगे तो उसके बाद जो है मेरिट लिस्ट आपको यहीं पे मिल जाएगा। जैसे कि देखिए मेरिट लिस्ट 2022-23 मेरिट लिस्ट, ये अभी एक मेरिट लिस्ट जारी किया गया है एम एट का। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर व्यू पर क्लिक कर लेना। ऐसे ही आपका जो है बी एस सी और बी ए जो भी होगा यहाँ पर मेरिट लिस्ट जारी होता रहेगा, आप जो यहाँ से देख सकते हैं। अगर आपका नाम आ जाता है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा, अन्यथा आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताओ, कोई भी डाउट हो तो कमेंट्स में हमसे पूछ सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि हर कोई बच्चा, हर स्टूडेंट जो है अपने आप से ये फॉर्म फिलअप कर दें। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे, तब तक के लिए बाय।